Hello students, hi, welcome back to my channel LEARNING WITH DIVYA। आज हम बात करेंगे Traditional textiles of India। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। भारत के पारंपरिक वस्त्रों का परिचय आप यहाँ पर जानेंगे, जिनकी वजह से हमारा जो देश है, भारत देश है, वो फेमस है, जाना जाता है। जैसे आप फूड के तरीके से जानते हैं कि गुजरात में आपके क्या फूड फेमस है, साउथ इंडिया में, नॉर्थ इंडिया में, तो इसी तरीके से फैब्रिक से भी हमारा देश जाना जाता है कि हमारे कल्चर, हमारा फैब्रिक जो दर्शाता है। हर राज्य का अपना एक अलग ट्रेडिशन है, एक अलग फैब्रिक है, तो वो आप जानेंगे कि कौन सा टेक्सटाइल किस जगह का कैसा फेमस है और वहाँ पे किस तरीके की वैरायटीज हमें देखने के मिलती हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं स्टूडेंट। सबसे पहले बात करेंगे चंदेरी साड़ीज की। चंदेरी साड़ीज जो कि आपके मध्य प्रदेश में ग्वालियर नामक स्थान पर आपके बनाई जाती हैं। ये बहुत ही महीन और सुंदर साड़ियां होती हैं जो कि आपके सिल्क और कॉटन को मिक्स करके बनाई जाती हैं स्टूडेंट, ठीक है। सूती धागों का यूज किया जाता है और रेशम और जरी के धागे भी इसमें यूज किए जाते हैं और बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी साड़ीज बनाई जाती हैं। आपको इमेज में दिख रहा होगा। तो चंदेरी साड़ीज कहाँ की फेमस है? आपके मध्य प्रदेश ग्वालियर की। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम स्टूडेंट। सेकंड नंबर है बालूचरी साड़ीज। तो जो बालूचर साड़ियाँ हैं जो आपके, ये हथकरघों द्वारा निर्माण होता है इनका। एक तो सबसे पहली बात आप ये जान लीजिए, आप ये हैंड वूवन textiles पढ़ रहे हैं, मतलब इनका निर्माण हाथ से बुना जा रहा है इन साड़ियों को, साड़ीज को सॉरी, इसलिए बहुत कॉस्टली होती हैं। बालूचर साड़ीज जो है आपके, ये मुर्शिदाबाद वेस्ट बंगाल की फेमस है। वेस्ट बंगाल में आपके बालूचर साड़ीज का निर्माण होता है मुर्शिदाबाद नामक स्थान पर। और इसमें जो है आपके घोड़े पर सवार या फूल सूंघती हुई बेगम, इस तरीके के जो आपके कह सकते हैं पैटर्न होते हैं, डिज़ाइन होते हैं, वो आपको देखने के लिए मिलते हैं बालूचर साड़ीज पे, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं स्टूडेंट जामदानी साड़ीज। जामदानी साड़ीज भी आपके वेस्ट बंगाल की फेमस है और ये कॉटन और सिल्क को मिक्स करके बनाई जाती हैं, ठीक है, जामदानी साड़ीज। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं स्टूडेंट्स बनारस ब्रोकेड। बनारस का ब्रोकेड बहुत ही फेमस और बहुत ही कॉस्टली फैब्रिक था ये, और ये सूरत, बनारस, अहमदाबाद में बनाया जाता है। इसमें सोने और चांदी के महीन तारों का यूज किया जाता है और फिर उससे जो है आपके डिजाइन पैटर्न बनाया जाता है। ये जो आप डिजाइन देख रहे हैं इमेज पर, ये सोने और चांदी से बनाया जाता है, ठीक है। और इसके टाइप्स हैं कई सारे, जैसे कि आपके हिमरस है, अमरस है, किम खाब है, या इसको आप कम खाब भी बोलते हैं, आवे रवा है। आवे रवा का मतलब होता है आपकी फ्लोइंग वाटर, और वफ्त अथवा पा, पाट थान, ये इसके टाइप्स ऑफ ब्रोकेड हैं। ब्रोकेड वस्त्र जो है ये टाइप्स हैं इसके। तो जो आपके ये कहते हैं आवे रवा है, इसको फ्लोइंग वाटर बोला जाता है। इसका जो अगर हम मतलब निकालते हैं तो वो है फ्लोइंग वाटर मीन्स बहता हुआ पानी। तो ऐसा इसमें आपको पैटर्न देखने के लिए मिलेगा कि आपको लगेगा कपड़ों के ऊपर पानी जैसा बहता प्रभाव दिख रहा है, आवे रवा, ठीक है। इसके बाद आपके किम खाब होता है। किम खाब को आप बोलते हैं ड्रीम लाइक ब्यूटी, ठीक है, मतलब इसमें स्वप्न के समान सौंदर्य होता है। रेशम के तार का, रेशम के मतलब धागे का यूज किया जाता है और सोने चांदी के धागों का यूज करके जो नमूना है, जो पैटर्न है, वो उभार के बनाया जाता है। क्लियर हो गया। और हिमरस और अमरस ये आपके औरंगाबाद के ब्रोकेड वस्त्र थे, हिमरस और अमरस। इसमें एक आपको ये भी याद कर लेना है, औरंगाबाद हैदराबाद के, ठीक है। हिम का अर्थ होता है आपके बर्फ और ठंडी ऋतु में पहने जाने वाले वस्त्र हैं, लेकिन ये टाइप्स ऑफ ब्रोकेड है। दैट्स वाई मैंने आपको बनारस ब्रोकेड में पढ़ाया है, लेकिन ये टाइप्स हैं हिमरस और अमरस। तो हिमरस और अमरस जो है आपके, ये औरंगाबाद का फेमस ब्रोकेड है। क्लियर हो गया आपको। इसको केवल और केवल सिल्क के ही धागों से बनाया जाता है। हिमरस को, जो आपके हिमरस है ये केवल सिल्क के ही धागे से बनता है स्टूडेंट, ठीक है। और आपके यहाँ पर ये बहुत फेमस है। और अमरस जो है आपके, ये बनारस, सूरत, अहमदाबाद, इन सब में बनता है। हिमरस और अमरस बनता हर जगह है, लेकिन फेमस जो है आपके ये औरंगाबाद का है, औरंगाबाद का फेमस ब्रोकेड है। तो आई थिंक अभी आपको सब क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कांजीवरम साड़ीज की स्टूडेंट्स। ये तमिलनाडु की बहुत फेमस साड़ीज है और आपको इमेज में दिखाई दे रहा होगा। ये भी बहुत कॉस्टली साड़ीज होती हैं, बहुत ही महँगी साड़ीज होती हैं, मतलब एक्सपेंसिव, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव। और ये आपके स्टूडेंट्स प्योर सिल्क से बनाई जाती हैं। तो जो साड़ी आपके प्योर सिल्क से बनी है वो तो बहुत ही महँगी बनेगी, क्योंकि सिल्क का धागा बहुत ही कॉस्टली धागा होता है, ठीक है। उसका जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है वो ही बहुत हैवी प्रोसेस है और बहुत लंबा लेंदी प्रोसेस है। तो प्योर सिल्क की बनी होती है कांजीवरम साड़ीज, इसलिए बहुत कॉस्टली होती हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्टूडेंट्स महेश्वरी साड़ीज की, जो कि आपके इंदौर मध्य प्रदेश में फेमस है। मध्य प्रदेश में इंदौर में आपके ये बनाई जाती है, इंदौर जिले में। और ये डेडिकेटेड फॉर समर्स, मतलब ये मेनली जो साड़ीज हैं ये समर्स के लिए बहुत सूटेबल हैं, समर्स में पहनी जाती हैं ये साड़ीज, महेश्वरी साड़ीज। इसका मुझे इमेज नहीं मिल पाया था, वरना मैं आपको यहाँ पर शो करती। नेक्स्ट है आपके स्टूडेंट्स पीताम्बर, या आप इसको पैंठणी भी बोलते हैं। तो हैदराबाद के पैंठण नामक स्थान पर रेशम से बने हुए ये जो साड़ियाँ होती हैं, मतलब रेशम का यूज़ किया जाता है इसको, तो ये आपके पीताम्बर साड़ीज बोली जाती हैं। बहुत ही सुंदर साड़ीज की बनाई जाती हैं, सिल्क से बनाई जाती हैं, सोने और चांदी के तार अगर आप उसमें यूज़ कर देते हैं तो, तो और भी ज़्यादा कॉस्टली हो जाती हैं। इसमें आपके फूल बनाए जाते हैं, गमले हैं, हंस हैं, ऐसी आकृतियां, ऐसे नमूने इसमें बनाए जाते हैं। गहरे चटक रंग यूज किए जाते हैं, मेनली आपके सुन पीला रंग है या आपके सुनहरा रंग है, इन कलर्स को इसमें यूज किया जाता है, ठीक है।
तो पैठणी आपके हैदराबाद, या इसको आप पीताम्बर फैब्रिक भी बोलते हैं, हैदराबाद के पैठण स्थान पर ये बनाई जाती हैं। तो आई थिंक आपको ये इमेज में दिख रहा होगा और क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं स्टूडेंट्स, हम पटोला या बांधनी की बात कर लेते हैं। पटोला आपके इस साड़ियों पर आपके हाथी बना होता है, नर्तकी बनी होती है, मतलब डांस करती हुई कोई लेडी, फूल या गमले के चित्र बनाए जाते हैं। और टाई एंड डाई जो मेथड है, जो आपके रेजिस्ट प्रिंटिंग में आ जाता है, टाई एंड डाई मेथड का यूज करके जो है स्टूडेंट्स ये बनाई जाती हैं गुजरात और काठियावाड़ में, और अब अहमदाबाद, सूरत, बम्बई में भी ये बनने लगा है। ठीक है, जो फेमस है आपके पटोला और बांधनी वो गुजरात का है स्टूडेंट्स। और ये रहा आपके पटोला का एग्जाम्पल और ये है आपके बांधनी का एग्जाम्पल। आप और अच्छे से देख लीजिए, आपको दिखाई देगा। हाँ जी, अब दिखाई दे रहा होगा। ये आपके पटोला का एग्जाम्पल है, ये आपके बांधनी का एग्जाम्पल है स्टूडेंट्स। इसमें जो है आपके मेनली जो है टाई एंड डाई प्रोसेस का यूज किया जाता है। टाई एंड डाई प्रोसेस से ही ये जो फैब्रिक है ये बनाया जाता है। और आप बहुत सारे नमूने बना सकते हैं, हाथी है, घोड़ा है, देखिए आपको दिखाई भी दे रहा होगा इसमें हाथी बने हुए हैं, टोकरी है, पक्षी है, नृत्य करते हुए स्त्रियां हैं। इस तरीके से इसमें डिजाइन्स या पैटर्न या नमूने बनाए जाते हैं। और आपके सेम ऐसे ही बांधनी में, और बांधनी जो है आपके गुजरात, काठियावाड़, राजस्थान में भी बनता है स्टूडेंट्स, और सिंध में भी ये जो है यूज किया जाता है। ये भी टाई एंड डाई मेथड का ही यूज करते हुए बनता है ये जो फैब्रिक है आपका बांधनी। और इसको बंधेज भी बोलते हैं, राजस्थान में ये बंधेज के नाम से भी जाना जाता है स्टूडेंट। ठीक है, तो बंधेज सेम एज बांधनी जो कि राजस्थान में बनता है, और लहरिया प्रिंट भी आपके राजस्थान का फेमस है, आगे आपको बताऊंगी मैं। नेक्स्ट आप बात करेंगे कलमकारी की, जो कि आंध्र प्रदेश की बहुत ही फेमस आपके आ, कहना चाहिए, इसको पालमपुरी फैब्रिक भी कहा जाता है, और ये आंध्र प्रदेश की बहुत फेमस फैब्रिक है। ठीक है, इसे कलमकारी कहते हैं। इस पर पोचमपल्ली है, उसमें आपके इक्कत का यूज किया जाता है। इक्कत के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाऊंगी, उसके बारे में थोड़ा बड़ा आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो पोचमपल्ली है, ये सब आंध्र प्रदेश की फेमस आपके फैब्रिक हैं कलमकारी। ये आपको पीछे इमेज में दिखाई भी दे रहा होगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्टूडेंट्स बंधेज की, जो मैंने आपको बता दिया, बंधेज सेम एज बांधनी, और ये आपके राजस्थान में फेमस है, गुजरात में भी बनाए जाते हैं, क्योंकि वो दोनों आपस में कनेक्टेड है, दोनों के बॉर्डर्स आपस में कनेक्टेड हैं, तो सेम uh, कुछ मतलब काफी सारे ट्रेडिशंस उनके सेम है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सब कुछ सेम है, लेकिन फैब्रिक में जो लुक्स हैं वो सेम दिखते हैं। जैसे बंधेज की बात कर लें हम, बांधनी की बात कर लें, तो टाई एंड डाई प्रोसेस से ही दोनों बनाए जाते हैं। क्लियर हो गया स्टूडेंट्स। इसके बाद आपके एक बचता है शायद पालमपुरी या उसको कलमदार, पालमपुरी तो हो गया, हमने कलमदार की बात कर ली है, कोई भी नहीं बचा है आई थिंक। जो मेरे को मिले थे, समझ में आए थे, वो मैंने आपको बता दिए हैं। ढाका की मलमल मैंने इसमें इसलिए इंक्लूड नहीं करी क्योंकि हम बात कर रहे हैं Traditional textiles of India की, ढाका की मलमल को आप जानते ही हैं, बहुत ही फेमस, बहुत ही फेमस फैब्रिक है वो ढाका का। और आपके बहुत ही मतलब इतना सॉफ्ट फैब्रिक होता है, उसको आपके वफ्त हवा शबनम कहा जाता है, ठीक है, ढाका के मलमल को। और उसके बारे में ये कहा जाता है कि वो इतनी महीन होती है कि पूरा पूरा थान एक माचिस की आपके बॉक्स में, मैच बॉक्स में रखा जा सकता है या अंगूठी से निकाला जा सकता है। बहुत ही महीन और बहुत ही हल्की साड़ियाँ उससे बनती हैं। और तेरछा, पन्ना हजारे, फुलवार, तोड़दार, ये उनकी साड़ियों के नाम थे। तो इसीलिए मैंने ढाका के मलमल को इसमें इंक्लूड नहीं किया है स्टूडेंट्स। और एक लहरिया प्रिंट होता है, लहरिया प्रिंट आपका राजस्थान में ही फेमस है। तो ऐसे तो काफ़ी सारे, आई थिंक मोरथा भी राजस्थान का फेमस है। ऐसे काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मैंने अभी इसमें इंक्लूड नहीं की है, फेमस Traditional textiles को ही यूज़ किया है। अब हम बात करेंगे ट्रेडिशनल एम्ब्रॉयडरीज की, जो कि जिसकी वजह से आपका भारत देश बहुत फेमस है एम्ब्रॉयडरीज में। उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अभी का वीडियो आपको कैसा लगा, पसंद आया है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए स्टूडेंट्स। इसके अलावा जो बच्चे व्हाट्सएप ग्रुप पर ऐड होना चाहते हैं वो दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कीजिए और फिर आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पर ऐड हो जाएंगे। जो मैंने पढ़ाया है वो नोट्स आपको वहां पर मिल जाएंगे स्टूडेंट्स। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, मुझे फीडबैक देखने में बहुत अच्छा लगता है। Thank you so much.